Friends, ये video किसी का दिल दुखाने के पर्पज़ से या किसी को डीमोटिवेट करने के पर्पज़ से मैं बिल्कुल भी नहीं बना रहा हूँ, बस जस्ट एक अवेयरनेस के पर्पज़ से बना रहा हूँ कि आपको अवेयर होना चाहिए। और क्योंकि आज मेरे मन में ये बात आई, मैं सोचा चलो आप सबके साथ भी इसको डिस्कस करते हैं। दोस्तों, आजकल एक ट्रेंड चल रहा है कि हमारे फैमिली में जितने मेम्बर हैं, जिनके जिनके पास स्मार्टफोन है, उनके फ़ोन में ott platforms के premium subscription होने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि आजकल हमें लेटेस्ट नई नई मूवीज़ देखनी होती हैं। हमारे घर के जो सदस्य हैं उनके अलग अलग पसंदीदा सीरियल होते हैं जिनका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, क्योंकि वो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर होते हैं। सबकी पसंद अलग अलग होती है। किसी को अमेज़ॉन प्राइम देखना है, किसी को disney+ hotstar देखना है, किसी को jio cinema देखना है, तो किसी को सोनी देखना है, तो किसी को कुछ एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दोस्तों, लगभग 100 से ज़्यादा ott platforms हमारे india में अवेलेबल हैं जो कि पेड सब्सक्रिप्शन पे चलते हैं, यानी उनको देखने के लिए आपको पैसे पे करने पड़ते हैं। दोस्तों, आज के टाइम में बिना सब्सक्रिप्शन के कोई रह ही नहीं सकता। यूट्यूब वगैरह जो है वो फ्री में भले ही आपको कंटेंट उपलब्ध कराएं, लेकिन वहाँ पर कोई उतना ज़्यादा देखना नहीं पसंद करता। वहाँ पे सिर्फ हमारे जैसे गरीब लोग ही देखना पसंद करते हैं, जिसको म्यूजिक देखना हुआ या फिर कोई नॉर्मल चीज़ें देखनी हुई। लेकिन जिसको कुछ स्पाइसी, कुछ नया देखना है, उनको चाहिए premium subscription. और ऐसा भी नहीं है कि पहले जैसा होता था कि भाई घर में डीटीएच है तो एक रिचार्ज करा लिया तो पूरा फैमिली देखते हैं। नहीं, अभी क्या करना है, घर में जितना लोग, मतलब जिन लोगों के पास स्मार्टफोन है, सबको चाहिए सब्सक्रिप्शन। मान लो एक घर में पांच सदस्य हैं, पांच स्मार्टफोन हैं, तो सबसे पहले पांच लोगों के फ़ोन में जो पांच सिम हैं, हो सकता है किसी के पास दो हो, उनके रिचार्ज का खर्चा अलग। मान के चलो कि एक बंदा रिचार्ज में ढाई सौ रुपये खर्च कर रहा है, पांच लोगों के पास पांच सिम है, ठीक है, तो ये महीने का जो खर्चा बन रहा है ना, ये हो रहा है बारह सौ पचास रुपये, ये हो गया महीने का। अब इसके अलावा सब्सक्रिप्शन चाहिए उन्हें, क्योंकि किसी को sony liv देखना है तो किसी को हॉटस्टार देखना है तो किसी को अमेज़न प्राइम देखना है, और सबकी भाई अलग अलग प्राइवेसी है। ऐसा भी नहीं कि सब कंटेंट अलग अलग देख रहे हैं, क्योंकि ott platforms पर ज़्यादातर 18 प्लस कंटेंट ही मिलते हैं जिनको आप प्राइवेट में ही देख पाओगे, आप उसको दीवार पर टीवी में लगा के नहीं देख सकते। हो सकता है कुछ लोगों के घर में शायद टीवी में देखा जाता हो, नहीं तो लोग प्राइवेट में ही देखते हैं। तो दोस्तों, बस यही बात है कि क्या ये चीज़ सही है। तो मैं आपको बता दूं, देखो, मैं किसी सब्सक्रिप्शन को लेकर के उसके मतलब विरोध में नहीं हूं कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना ही नहीं चाहिए। अगर आपको कोई मूवीज़ देखनी है, कुछ अच्छा चीज़ देखनी है तो आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। या फिर आप कोई कॉम्बो पैक चूज़ कीजिए जिसमें आपको बेनिफिशियल रहे। अब घर में सब अलग अलग सदस्य हैं, सबके लिए सब्सक्रिप्शन लेना मतलब आपका पाँच छः हज़ार का खर्चा बैठ गया सिर्फ सब्सक्रिप्शन में ही, तो ये तो फिजूल खर्ची हुई। मैं कभी नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप अपना पैसा इस तरह से सत्यानाश करो, क्योंकि पैसा कमाने में भाई बहुत मेहनत लगती है, और ये ओटीटी कंटेंट देखने के लिए आप अपने पैसे को बर्बाद करो, ये किसी तरह से जायज़ नहीं है मेरे हिसाब से। बाकी आप लोगों का क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताना। और मैं आपको बता दूं, ये ott platform जो हैं लोगों को अपने जाल में फंसाने के लिए इतना।
ऑफर भी देते हैं। जैसे क्या करेंगे, फ्लिपकार्ट पर अगर कोई बंदा शॉपिंग कर रहा है तो वो अगर देखते हैं कि बंदा बहुत ज़्यादा फ्लिपकार्ट पे, अमेज़ोन पे शॉपिंग कर रहा है, तो फ्लिपकार्ट वाले Amazon Prime, Zee5, Disney plus Hotstar, YouTube का छः महीने का premium subscription मतलब उसको रिवॉर्ड के रूप में फ्री में दे देते हैं। और ये इनकी एक चाल होती है। एक बार जब आप ये zee5 वगैरह देखने की लत लगा लोगे ना, तो जब छः महीने बाद वापस से एक्सपायर होगा ना, तो आप झक मार के उसको रिन्यूअल करोगे, क्योंकि आपने उसको देखने की लत बना ली है। आपके अंदर पेशेंस ख़त्म हो जाए, क्योंकि यूट्यूब में आप जाओगे तो हो सकता है वो कंटेंट आपको वहाँ मिले ही ना, और अगर मिलेगा भी तो भाई ऐड की वजह से आप परेशान हो जाओगे, या तो आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा यूट्यूब में प्रीमियम का, और भाई अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो यहीं क्यों ना। तो दोस्तों इसी तरह सा एक सब्सक्रिप्शन का जो जाल है ना, वो बनाया गया है आप लोगों के लिए, ताकि आप उसमें फंसो, ठीक है। मैं तो कहता हूँ हम जैसे गरीबों के लिए अभी तो यूट्यूब फ़िलहाल है जैसा है, पहले तो ये छोटा मोटा ऐड दिखाते तब तो बड़ा बड़ा दिखाने लगे हैं, ठीक है। तो लेकिन फिर भी जैसा है फ्री में तो देखने को मिल रहा है, लेकिन हो सकता है आने वाले टाइम में भैया ये भी मतलब कुछ ना कुछ लगा दें। जैसे कि पहले क्या था कि जो इनके प्लेटफॉर्म पर जो एडवर्टाइजमेंट आते हैं वो सिर्फ मोनेटाइज चैनल पर आते थे, नॉन मोनेटाइज चैनल पर कोई भी वीडियो आप देखो विदाउट ऐड। लेकिन उन्होंने नई पॉलिसी के अकॉर्डिंग ऐड को सब पर सर्व करना शुरू कर दिया। यानी कि अगर आप आज चैनल बनाओ और वो वीडियो किसी को शेयर करोगे तो उस पर आपको एडवर्टाइजमेंट दिख जाएगा। तो मतलब इन्होंने कमाई अपनी बढ़ाने के लिए ऐसा किया। दोस्तों हमारा युवा यानी कि जो यूथ है वो इन सब्सक्रिप्शन, आईफोन, एंड्रॉयड फ़ोन और मतलब टेक्नोलॉजी में इतना ज़्यादा घुस गया है कि अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक बंदा बोल रहा था कि वो पिछले लगभग 2124 घंटे से आईफोन 16 लेने के लिए सिर्फ लाइन में खड़ा था। अरे भाई दो चार दिन रुक जाता तो तेरे लोकल स्टोर पर वो तेरे को मिल सकता था। लेकिन आप ये नहीं समझ सकते कि ये टेक्नोलॉजी की चीज़ें यूथ के दिमाग में किस अंदर तक घुस गई हैं। हालांकि मैं भी उनमें से हूँ, लेकिन मैं सच बताऊँ तो मेरा डिजिटल मार्केटिंग का बिजनेस है, इसके लिए मुझे कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी से बहुत घिरे रहना पड़ता है। लेकिन मैं अगर कहूँ तो मैं भी कभी इस फिजूल इस तरह का फिजूल का टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं थोड़ा वेट करूँगा। और दोस्तों बता दूं कि ये कंपनियां भी हमारे माइंडसेट को बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं, इन्हें पता है कि हमें कैसे अट्रैक्ट करना है या हमें कैसे किसी की ईगो को हर्ट करना है कि वो हम हमारे सब्सक्रिप्शन या फिर हमारे लेटेस्ट चीज़ों को लेने के मजबूर हो जाए। आईफोन हर साल एक ब्रांड को लॉन्च करता है, जबकि दोस्तों हकीकत ये है कि अगर आप किसी भी एप्पल आईफोन को यूज़ करते हैं तो आप आसानी से उसे तीन से चार साल यूज़ कर सकते हैं अगर आप उसका मेजर यूज़ करते हैं, और अगर आपका नॉर्मल यूज़ है तो आप उसे छः सात साल तक चला सकते हैं। लेकिन फिर भी ये हर साल नया लॉन्च करते हैं क्योंकि उनको पता है कि मूर्खों की कमी है नहीं, आपकी बार नया लेंगे फिर इसको कुछ दिन बाद जब नया हम दूसरा लॉन्च करेंगे तो ये इसको पुराना फेंक करके ईएमआई पे दूसरा ले लेंगे। मेरे हिसाब से तीन चीज़ें मुझे अपने देश में एक श्राप की तरह लगती हैं। एक हो गया ईएमआई पर प्रोडक्ट्स खरीदना, लग्जरी, वो भी बिना ज़रूरी। अगर आप ज़रूरी खरीद रहे हो जैसे लैपटॉप, कंप्यूटर, प्रिंटर आपको काम के लिए चाहिए, वो एक अलग चीज़ है, वो आपका इन्वेस्टमेंट हो जाता है। लेकिन ये फिजूल खर्ची है कि आप ईएमआई पे ले रहे हो। दूसरा हो गया सब्सक्रिप्शन, आप अपने कंटेंट को देखने के लिए, और वैसे भी आजकल कोई बहुत अच्छा समाज सेवा या कुछ सिखाने की चीज़ें इस पर नहीं आती हैं। आपराधिक, मार काट, वेब सीरीज, रेप, गाली गलौज, यही सब चीज़ें इन ott platforms पर मिलती हैं। और एक है netflix, जिसका मैं नाम ही लेना भूल गया। इस पर तो समझ लो कि वाहियात की सारी यादें पार हो गई हैं। इसका नाम बदल के मुझे लगता है कि 18 प्लस एडल्ट प्लेटफॉर्म रख देना चाहिए, जहाँ पर एकदम वीडियो तक समझ लीजिए उसके जैसा ही चलता है। तो मुझे लगता है कि हमारी गवर्नमेंट को भी इस पर कुछ करना चाहिए, इससे पहले कि सब पूरा ही सत्यानाश हो जाए। क्योंकि हमारे युवा के पास जब इतना दिमाग ही नहीं रहेगा कि वो खुद से डिसीजन ले सके, तो फिर आने वाला भविष्य कैसा होगा ये आप ही जान सकते हैं। एनीवेज, आजकल एक और ट्रेंड चल रहा है कि यूट्यूबर लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों में आते हैं, लोगों को मोटिवेट करते हैं कि हाँ भाई अब देखो हमारे पास ये है वो है। तो दोस्तों ऐसे मूर्खों की बातों में आपको बिल्कुल नहीं आना है, ये सब बिल्कुल भी फालतू की बातें होती हैं। आप इसके चक्कर में पढ़ाई लिखाई मत छोड़ देना। हो सकता है एक दो का तुक्का लग गया हो, लेकिन सबका लगे ज़रूरी नहीं है। 140 करोड़ की आबादी है और हर कोई इनके जैसा नहीं बनेगा। और दूसरी बात, ये फेम बहुत ही कम टाइम के लिए होता है। तो बस मेरा बस यही मतलब था, एक मुद्दा था उठाने का, जो कि आप लोगों को भी शायद समझ में आए। अगर मेरी वीडियो से कोई एक बंदा भी इस चीज़ को फॉलो करता है तो मुझे बहुत खुशी होगी। वैसे आप क्या किसी ott platform के सब्सक्रिप्शन का यूज़ करते हो, और अगर करते हो तो कौन सा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए फिर किसी और वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।